हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको Amazon Pay ICICI bank credit card apply करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। ये जो क्रेडिट कार्ड है एक lifetime free credit card है एंड बैंक आपको फ्री में इशू करके देता है। इसकी आपको कोई भी ज्वाइनिंग फी एंड एनुअल फी देने की आवश्यकता नहीं है। फ्री में आपको एक बैंक प्रोवाइड करता है कार्ड। साथ ही साथ इस कार्ड पर आपको साल के तीन सौ पैंसठ दिनों तक के यहाँ पर कैशबैक देखने को मिल जाता है, जो कि वन परसेंट से फाइव परसेंट के बीच में आपको इस पर कैशबैक देखने को मिल जाता है। डिपेंड करता है कि आप यहाँ पर इस कार्ड का यूज कहाँ पर करते हैं। साथ ही साथ जब आप Amazon Pay या फिर अमेजॉन ऐप का यूज करेंगे कोई भी प्रोडक्ट बाई करने के लिए, तो सभी प्रोडक्ट पर आपको इस कार्ड का कैशबैक देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ इसमें जो आपको रिवार्ड पॉइंट मिलता है, उस वन रिवार्ड पॉइंट की जो वैल्यू होती है वन रुपीज़ के इक्वल होती है। सो इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे इस कार्ड के लिए अप्लाई किया जाता है, उसका प्रोसेस क्या होता है। तो आइए अपने इस वीडियो को चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में अमेजॉन ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐप लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अभी आप देख सकते हैं हम अमेजॉन ऐप के होम पेज पर हैं। नीचे के साइड में आपको फोर्थ नंबर पर एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। एंड सबसे ऊपर में आपको Amazon Pay के नाम से ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपली आपको Amazon Pay के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपके अकाउंट की कंप्लीट डिटेल्स शो हो जाती है। अब आपको नीचे के साइड में आ जाना है। चलिए यहाँ पर हम कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करके आ जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको भी एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर नीचे जब आएंगे तो मैनेज वाले ऑप्शन में यहाँ पर आपको अकाउंट के नाम से एक सेक्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको अकाउंट के जो बटन मिल रहा है इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सबसे फर्स्ट में आपको Amazon Pay ICICI card का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फर्स्ट टाइम ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, देख सकते हैं। आप इस कार्ड से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानते होंगे, इसलिए हम डायरेक्ट अभी अप्लाई नाउ करने का जो प्रोसेस है इसको स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली आपको अप्लाई नाउ का बटन जो मिल रहा है इस पर क्लिक कर देना है। आपको अब यहाँ पर एक वेब ब्राउजर पर भेजा जाता है, यहाँ पर क्रोम पर भेज दिया जाएगा। तो इसी पेज को यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने अपने डेस्कटॉप पर ओपन कर दिया है। तो यहाँ पर आपको अच्छे से दिखे इसलिए मैंने ओपन किया है। तो यहाँ देख सकते हैं सेम इंटरफेस है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको अपनी आधार एंड पैन डिटेल इनके साथ शेयर करनी है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इंटरफेस हो जाता है। तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंड उसके बगल में आपको अपना पैन नंबर दोनों फिल कर देना है। बताया जाता है कि आधार कार्ड से लिंक आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए। एंड डिटेल फिल कर देने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू का एक बटन मिलेगा, सिंपली आपको कंटिन्यू कर देना है। एंड जैसे कंटिन्यू करेंगे आप यहाँ पर आपको एक टिक आउट मिलेगा जिसमें बताया जाता है कि I agree to subscribe to the application update on WhatsApp service. तो अगर आप चाहें तो इसको इनेबल कर सकते हैं, नहीं तो इसको अनटिक भी छोड़ सकते हैं। एंड डिटेल हमने यहाँ पर फिल कर ली है, देख सकते हैं सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गए हैं। अब आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आएगा। तब तक वीडियो पसंद आए तो लाइक डेफिनेटली कर सकते हैं। चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अब आपको यहाँ पर अपने जो आधार नंबर दिया था उससे लिंक जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, आपको ओटीपी को फिल कर देना है। चलिए हम यहाँ पर ओटीपी को फिल कर दिए हैं। एंड अब आपको कंफर्म एंड प्रोसीड के नाम से ऑप्शन मिलेगा, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक कर दिए हैं। एंड अभी इसको यहाँ पर वेरीफाई किया जाता है तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए आपको वेट करना है। एंड अब आप देखेंगे यहाँ पर हमको टोटल तीन स्टेप्स देखने को मिले हैं, जिसमें कि हम अभी फर्स्ट स्टेप में है, पर्सनल डिटेल के नाम से ये स्टेप देखने को मिल जाता है। एंड पर्सनल डिटेल में यहाँ पर हमारा नेम, डेट ऑफ बर्थ पहले से आ चुका है एंड जेंडर भी आधार कार्ड के बेसिस पर शो कर दिया जाता है। अब आपको यहाँ पर आपको ना मैरिटल स्टेटस चूज करना है, तो यहाँ पर आप मैरिड अनमैरिड जो भी हैं यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आपको बता देने हैं। एंड उसके बाद से यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी इंटर कर देना है, तो यहाँ पर अपनी जो भी ईमेल आईडी है इसको फिल कर देना है। बाद से यहाँ पर आपको अपना मदर्स नेम फिल कर देना है। मदर्स नेम फिल कर देने के बाद यहाँ पर आप फैमिली रेफरेंस डिटेल भी फिल कर सकते हैं, जिसमें कि यहाँ पर अपना नेम भी आप दे सकते हैं, फिर किसी अदर पर्सन का भी नेम। तो यहाँ पर मैंने अपना ही नेम दे दिया है। उसके बाद से यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है। ध्यान रखेंगे कि यही मोबाइल नंबर आपके कार्ड के साथ लिंक हो जाएगा, जो भी सर्विसेज होगी इसी पर आएंगी, जो मैसेज होगा। तो अपना पर्सनल मोबाइल नंबर फिल कीजिएगा। एंड यहाँ पर आपको एक एजेंट आईडी के नाम से ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो ये बैंक के यूज के लिए है। अगर आपके पास हो तो इसको फिल कर दीजिए, नहीं तो ऑप्शनल कॉलम है। अब आपको कंटिन्यू कर देना है बिना फिल किए हुए। चलिए हम यहाँ पर भी डिटेल जो है इसको फिल कर दिए हैं कंप्लीट तरीके से सभी डिटेल। एंड अभी हम चलिए कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करते हैं। अब हम सेकंड स्टेप पर आ चुके हैं। ये है एड्रेस डिटेल का ऑप्शन, जिसमें कि यहाँ पर आपकी जो भी आधार कार्ड में एड्रेस दी हुई रहती है यहाँ पर शो कर दी गई है, जो कि बड़ा सा यहाँ पर शो कर दिया गया है। एंड इसके बाद से यहाँ पर ऑप्शन में बताया गया है कि is the above address same as your current address. जो भी आपके आधार कार्ड में यहाँ पर से ऊपर में एड्रेस शो किया जा रहा है, यहीं अगर आपका करंट एड्रेस है तो इसको यस कर दीजिए, अगर डिफरेंट है तो नो करना है। एंड उसके बाद से यहाँ पर जो भी एड्रेस आएगा उसको फिल करके बता दीजिएगा। तो यहाँ पर अभी हमारा सेम ही है, इसलिए हम यहाँ पर यस कर देते हैं। अगर आपका डिफरेंट हो तो नो कर दीजिएगा। एंड अब यहाँ पर आपको ऑफिस एड्रेस के नाम से ऑप्शन शो हो जाता है। तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको अपनी एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करनी है। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड पर क्लिक करेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड के बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पर देखेंगे हमने सैलरीड सेलेक्ट किया है, तो आपको अपनी जो भी ऑक्यूपेशन की टाइप है, जो भी आप काम करते हैं उसको सेलेक्ट करना है। अगर आप कोई सर्विस करते हैं, पब्लिक सेक्टर जॉब या फिर private sector job, house wife है, स्टूडेंट है, जो भी आप हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप उसको सेलेक्ट करेंगे। जिस भी कंपनी में जॉब करते होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड अब यहाँ पर आपको अपने ऑफिस की एड्रेस भी शेयर करनी है, address line one, address line two और यहाँ पर एड्रेस लाइन थ्री ऑप्शनल है। तो यहाँ पर अपने एड्रेस को फिल करेंगे।
यहाँ पर ऑफिस डिटेल फिल कीजिएगा एंड उसके बाद से अगर आपके ऑफिस के पास में कोई भी लैंडमार्क है तो उसको दे सकते हैं एंड आपको अपना पिन कोड दे देना है जो भी ऑफिस का पिन कोड है। उसके बाद आप सिटी, टाउन या फिर विलेज में जो भी यहाँ पर भी आपका ऑफिस है वो दे देंगे एंड उसके बाद से कौन से स्टेट में आपका ऑफिस है वो बता देना है एंड ऑफिस की ऑफिशियल जो ईमेल आईडी होती है उसको दे देना है। ध्यान रखिएगा ऑफिस की ईमेल आईडी को देना है एंड आपको एक ऊपर में टिक आउट मिल रहा है आई ऑथराइज आईसीआईसीआई ग्रुप, इस पर टिक कर देना है एंड डिटेल फिल कर देने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू का एक बटन मिलेगा, आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आप देखेंगे कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक है ऑफिस एड्रेस का फर्स्ट में एंड सेकंड है रेसिडेंशियल एड्रेस का। ऑफिस एड्रेस में जो भी आपने दिया था वो है एंड रेसिडेंशियल एड्रेस में जो आपका शुरू में आया था आधार कार्ड वाला एड्रेस वो है। तो जो भी जहाँ पर भी आपको इस कार्ड को मंगाना है वो दे सकते हैं। हम यहाँ पर अभी रेसिडेंशियल एड्रेस सेलेक्ट करेंगे, हम अपने घर पर मंगाना चाहते हैं एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देंगे। अभी प्लीज वेट आ रहा है एंड ये जो कार्ड है काफ़ी ज़्यादा फास्ट डिलीवर हो जाता है अगर आप केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं तो, जो कि चार से पाँच दिनों के अंदर आपका ये जो कार्ड है आपके एड्रेस पर डिलीवर कर दिया जाता है बैंक की ओर से। अभी आप देखेंगे बताया जाता है कि you are not eligible for the Amazon Pay ICICI bank credit card. यहाँ पर बताया जाता है कि हम फिर से चाहें तो सिक्स मंथ के बाद अप्लाई कर सकते हैं एंड यहाँ पर अभी कोई भी रीजन तो शो नहीं किया गया, बट यहाँ पर एक टोल फ्री नंबर दिया गया है और हम चाहें तो अभी से अमेजॉन ऐप पर यहाँ पर रिटर्न भी जा सकते हैं। तो यही प्रोसेस होता है। मैंने आपको बता दिया है कि कैसे Amazon Pay ICICI credit card के लिए अप्लाई किया जाता है, जो कि हमको यहाँ पर तो नहीं मिला, एलिजिबल इसके लिए नहीं है, इसलिए आपको इसी तरह से मिल जाएगा जब आप अप्लाई करेंगे तो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं एंड आपको हमारा ये जो वीडियो है कैसा लगा एक कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you and have a good day.